हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam e warrior पे। आज हम पढ़ते हैं कि किसी भी मैट्रिक्स में elementary ऑपरेशन हमें कैसे लगाना है। तो देखते हैं, शुरू करते हैं। आपको किसी भी मैट्रिक्स में, आप मैट्रिक्स मान लीजिए कोई ए बराबर आपका दिया हुआ है, आपका कोई मैट्रिक्स है वन टू वन मान लीजिए पहली रो में, दूसरी रो में है minus one root three one और तीसरी में है फाइव सिक्स और सेवन। और एक और मैट्रिक्स मान लीजिए बी बराबर आपका है one three five two three root five one two four two one. आपका एक मैट्रिक्स ये है, आपका ये दो मैट्रिक्स। आपको इसी मैट्रिक्सों पे कैसे आपको elementary ऑपरेशन लगाने हैं तो देखते हैं। जबकि elementary ऑपरेशन है उनको आप दो तरीके से लगा सकते हैं, या तो आप रो में लगाएँगे या तो कॉलम में। तो पहला क्या है, रो ऑपरेशन। सेकंड क्या है आपका, कॉलम ऑपरेशन। किसी भी मैट्रिक्स में आप या चाहे उसमें रो ऑपरेशन लगा लीजिए, चाहे पे कॉलम कॉलम ऑपरेशन, कोई भी बाउंडेशन नहीं है कि इसमें आपको रो ऑपरेशन लगाना है और इसमें कॉलम ऑपरेशन। वो आपको अपनी सुविधा के अनुसार जो भी आपको इजी लगे या जो आपको सुविधाजनक लगे वो ऑपरेशन आपको यूज करना है। तो देखते हैं पहला ऑपरेशन क्या होता है। पहला ऑपरेशन होता है transformation, sorry interchange of rows. पंक्तियों का क्या करना है, पंक्तियों का आपस में परिवर्तन करना है, आपस में परिवर्तन करना है। कैसे करना है देखते हैं। मान लीजिए कोई आपकी आर आई रो, रो है, आप आर आई रो को किससे चेंज कर रहे हैं, आर जे रो से। मतलब कि आपकी मान लीजिए ये आर आई रो है और ये क्या है, आर जे रो। यहाँ पे मान लीजिए कि आई की वैल्यू वन है और जे की वैल्यू टू है। आप पहली पंक्ति को दूसरी पंक्ति से बदल रहे हैं तो कैसे होगा, तीसरी पंक्ति सेम आपकी वैसे ही रहेगा, फाइव सिक्स सेवन आपकी तीसरी पंक्ति सेम वैसे रहेगी। जो ऑपरेशन आप लगा रहे हैं वो पहली दूसरे में लगा रहे हैं तो क्या होगा, आर आई जे के स्थान पे जाएगी और आर जे कहाँ पे आएगी, आई के स्थान पे। तो ये दूसरी पंक्ति कहाँ पे जाएगी, पहले के स्थान पे, माइनस वन रूट थ्री और वन। और ये कहाँ जाएगा आपका, वन टू वन।
वन। आपने यहाँ पे क्या किया? दूसरी रो को पहली रो के स्थान पे किया और पहली रो को दूसरे रो के स्थान पे किया। सेम इसी तरह अगर यही इंटरचेंज हम कॉलम्स में करें, जैसे हमारा इंटरचेंज रो में हुआ, अगर यही कॉलम में होगा तो क्या होगा? मान लीजिए आर आई था, अभी यहाँ क्या हुआ? सी आई को हमने इंटरचेंज किया सी जे से। आप ये जो हम इंटरचेंज करते हैं, ये हमें अपने उस मैट्रिक्स को जैसे हम उसे चेंज करना चाहते हैं, उसके लिए हम इसे इंटरचेंज करते हैं, जो आप क्वेश्चन के माध्यम से समझ पाएँगे। तो अगर हमें इनमें रो, हमने रो आपस में चेंज कर लिया, अगर हम कॉलम चेंज करना चाहें तो क्या आएगा? हम पहले कॉलम को दूसरे कॉलम से चेंज कर रहे हैं तो क्या आएगा पहले कॉलम में? थ्री थ्री टू आया, और दूसरे कॉलम में क्या आया? वन टू फोर, और तीसरा कॉलम हमने नहीं चेंज किया, फाइव रूट फाइव वन वैसे ही रहा। तो ये हमारा क्या हुआ? पहला ऑपरेशन हुआ। elementary ऑपरेशन का जो पहला पार्ट है वो क्या है? रो ऑपरेशन। दूसरा क्या है? कॉलम ऑपरेशन। तो उन इन ऑपरेशंस में जो हम पहली चीज़ लगाएँगे वो क्या होगा? इंटरचेंज ऑफ रो। पहला हम क्या लगा सकते हैं? हम उनको आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं, उनकी रोज को आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं। देख रहे हैं, देखते हैं दूसरा क्या है। देखते हैं हमारा सेकेंड ऑपरेशन क्या है। दूसरा होता है multiplication of multiplication of scalar quantity. किसी भी स्केलर का किसी रो या किसी कॉलम में हमें गुणा करना है। क्यों? हमें कुछ भी जो भी हम डिजायरेबल चाहते हैं उसके लिए हम किसी भी स्केलर का गुणा कर सकते हैं। तो देखते हैं इसको कैसे दिखाना है। मान लीजिए हम कोई रो है आपकी आर आई है, इस रो में हम किसका गुणा करना चाहते हैं? मान लीजिए हम कोई स्केलर क्वांटिटी का गुणा करना चाहते हैं कोई, तो क्या होगा स्केलर? स्केलर हम के मान ले रहे हैं आर आई। अब मान लीजिए जो के है, यहाँ पे हमने के क्या किया, हमने के दो रख लिया, और जो आपकी आर आई है ये हमने पहली रो में कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा आर वन, तो यहाँ क्या हो जाएगा आर वन। आर वन में क्या कर रहे हैं आप, दो का गुणा कर रहे हैं, तो कैसे होगा देखते हैं। आपका ए बराबर क्या हो जाएगा वन, दूसरी और तीसरी रो में हम कुछ नहीं कर रहे हैं, फाइव सिक्स सेवन आपका वैसे ही रहेगा। पहला क्या होगा minus one root three one. पहली रो में आप क्या कर रहे हैं, दो का गुणा कर रहे हैं, तो क्या आ जाएगा टू, और ये टू टू फोर और ये टू।
और अब अगर यही चीज़ हम कॉलम में करें, सी आई कॉलम में के का हम कोई भी स्केलर क्वांटिटी का हम गुणा करा रहे हैं तो क्या आएगा? अब मान लीजिए ये जो कॉलम है, आई क्या हुआ आपका, मान लीजिए पहला कॉलम भी हो सकता है, दूसरा कॉलम भी हो सकता है और तीसरा कॉलम हो सकता है। तो मान लीजिए ये आपका पहला कॉलम है, पहले कॉलम में आप क्या कर रहे हैं, तीन का गुणा कर रहे हैं। आपका के कुछ भी हो सकता है ना, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है। आप पहले में तीन का गुणा कर रहे हैं तो देखते हैं आप पहले कॉलम में ऑपरेशन लगा रहे हैं तो दूसरे और तीसरे वैसे ही रहेंगे, three three two five root five और वन। आप थ्री का गुणा कर रहे हैं पहले कॉलम में तो करिए, थ्री का वन में करेंगे थ्री, और थ्री का दूसरे कॉलम में सिक्स, थ्री का फोर में ट्वेल्व। ये आपका क्या हुआ, दूसरा ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन ऑफ स्केलर। ये आप किसी भी रो किसी भी कॉलम में लगा सकते हैं। उसके बाद देखते हैं तीसरा क्या है, एडिशन ऑफ टू रोज और कॉलम्स। मतलब आप किन्हीं दो रोज को अपने ज़रूरत के हिसाब से जोड़ भी सकते हैं और दो रोज को आपस में घटा भी सकते हैं, और सेम यही चीज़ आप कॉलम में भी कर सकते हैं। तो देखते हैं कैसे जोड़ना है। अब इसमें क्या होगा कि आप किन्हीं भी दो रोज को मान लीजिए जोड़ रहे हैं, मान लीजिए आप आर वन और are to को जोड़ रहे हैं, तो उस आर वन और are to को जोड़ने के बाद उस जो भी वैल्यू आएगी, जो भी आप जोड़ेंगे उसको कहाँ रखना है, ये कैसे शो करेंगे। तो देखते हैं आप क्या कर रहे हैं, आर वन या कोई मान लीजिए आर आई है और आप जोड़ रहे हैं आर जे के साथ, तो इन दोनों को जोड़ने के बाद आपको कहाँ रखना है। मान लीजिए आपको इन दोनों को जोड़ के आर आई के स्थान पे रखना है तो आर आई लिख सकते हैं। अगर आर जे के स्थान पे लिखना है तो आप आर जे बराबर भी लिख सकते हैं कि आपने आर आई और जे को जोड़ा और लिख रखा कहाँ पे, आर जे की पोजीशन पे। अब देखते हैं यही चीज़ हम पहली और दूसरी रो पे लगाते हैं। मान लीजिए हम आर वन रो पे R one plus R two लिख रहे हैं, तो देखते हैं क्या करना है हमें। हम आर वन और are to को जोड़ रहे हैं और रखेंगे कहाँ पे, आर वन की पोजीशन पे। तो are to और आर थ्री मतलब दूसरी और तीसरी रो में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, वो दोनों रो अपनी जगह पे रहेंगी। तो इन दोनों को पहले लिख दीजिए, माइनस वन रूट थ्री और वन फाइव सिक्स सेवन।
आप किन को जोड़ रहे हैं? आर वन और are to को। तो टू और वन जुड़ेगा वन, फोर और रूट थ्री जुड़ेगा four plus root three, two और वन जुड़ेगा थ्री। ये क्या हुआ? आपने किन्हीं दो रो को जोड़ा और आपने उनको कहाँ पे रखा? आर वन की पोजीशन पे। अगर यही चीज़ आपको आर वन और are to को जोड़ के are to के पोजीशन पे रखना होता तो आप यही सारी चीज़ें are to की पोजीशन पे रखते और आर वन जो भी था उसको पहले वैसे जैसे एट इट जैसे भी था एज it is वैसे ही रख दिया जाता। अब यही चीज़ अगर हमें कॉलम में लगाना हो, कॉलम में कैसे होगा? मान लीजिए आप ही क्या था, आप आप क्या किए, कॉलम फर्स्ट में कॉलम फर्स्ट और कॉलम टू को जोड़ के आप रख रहे हैं, तो क्या होगा? कॉलम वन और टू, थ्री और थ्री सिक्स, सिक्स और थ्री नाइन, ट्वेल्व और टू फोर्टीन, और जो आपके कॉलम टू और थ्री हैं वो वैसे ही रहेंगे, थ्री थ्री टू और फाइव रूट फाइव वन, ये दो कॉलम आपके सेम वैसे रहेंगे। अब देखते हैं आगे।